Ashes 2023, Mark Wood ने जीता फैन का दिल, Demand पर इस खास फल पर दिया autograph, देखें Video. Ashes series का पांचवां और आखिरी मुकाबला the Oval में खेला जा रहा है। दोनों टीमों के बीच ये मुकाबला काफी रोमांचक मोड़ पर नजर आ रहा है। मैच के दूसरे दिन का खेल खत्म होने तक Australia ने इंग्लैंड की पहली पारी के 283 रनों के जवाब में 295 रनों पर ऑल आउट हो गई है। Australia के खिलाफ इस मैच में अभी 12 रनों की लीड है। मैच के दूसरे दिन कई घटनाएं घटी जो चर्चा का विषय बनी हुई है। इन्हीं घटनाओं में एक Mark Wood का autograph रहा। दरअसल वुड ने फैन की Demand पर तरबूज के ऊपर अपना autograph दिया। वुड के इस autograph का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। तरबूज के ऊपर Mark Wood ने दिया autograph. England cricket board ने अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट से एक वीडियो शेयर किया है। इस वीडियो में इंग्लैंड के स्टार तेज गेंदबाज Mark Wood Ashes series के पांचवें टेस्ट के दौरान बाउंड्री लाइन पर फील्डिंग करते हुए नजर आ रहे हैं। तभी ग्राउंड में बैठे एक फैन ने वुड की ओर तरबूज दिखाकर उस पर autograph देने की मांग की। वुड ने जब ये देखा तो वह तुरंत फैन के पास गए और उनकी Demand पर अपना autograph तरबूज के ऊपर दिया। फैन की विश पूरी करने का ये वीडियो काफी पसंद किया जा रहा है। सोशल मीडिया पर यूजर्स वुड की जमकर तारीफ कर रहे हैं। आपको बता दें कि Mark Wood पांचवें टेस्ट मैच में 2 विकेट अपने नाम कर चुके हैं। वुड ने इस मुकाबले में ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज मानस लेबुशेन और मिचेल स्टॉक को पवेलियन भेजा। उनके लिए ये टेस्ट बल्ले और गेंद दोनों से अच्छा रहा है। उन्होंने बॉलिंग के पहले बैटिंग के दौरान इंग्लिश टीम के लिए उपयोगी 28 रन बनाए थे। उनकी इस पारी के बदौलत इंग्लैंड की टीम 283 रनों तक पहुंच पाई थी।